ये देखिए विश्वा के सबसे उच्छी प्रतीमा आता है जब यू दिखूँ मैं भी भारत भवन जा रही हूँ भारत भवन जाने जाने लिए आप आते इस दिश्चा कर सकते हैं मेरे पिचे जो बिल्डिंग देख रहे हैं उसका नाम है स्टेश्ट भारत भवन विल्डिंग के बज़े से इस पॉइंट को भारत भवन ऐसे नाम पड़ा है अगर आपको स्टेश ओफ यूनिटी का परिशर देखना है तो क्या पर आपको फ्री बस मिलेगी फ्री बस यहां भारत भवन से ही निकलती है तो आप खाबे भी हो आपको पहले भारत भवन ही आना पड़ता है अब भारत भवन आईए फ्री बस पकड़िये और निकलिये अभी मैं भी निकल रही हूँ यह है फ्री बस का पिक अप पॉइंट अभी मैं बस में चट रही हूँ बस एकम अगाम डाई रही है और यह सीड़ाश टैचू के आपे पोचे ही यह बस 17 स्टाप पे रुपती है यह बहुती अच्छी है इसी बस है वो देखो एकम हूँ हम अभी स्टैचू के यहां पोच गाया है मैं अभी उतर रही है स्टाचू अफ यूनिटी स्टाच अफ यूनिटी के लिए खास बनाई गई गई गया और हर फाट तर्स मिनिट में अवेलेबल है यह पर स्टाचूरिटी चेकिंग होदे बाद में आप इंड़ी करें स्टाच अफ यूनिटी देखने से पहले आप वाल अफ यूनिटी देखना आईए मेरे साथ यूनिटी यह है वाल अफ यूनिटी इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए भारत के देड़ लाग से जादा गाउने अपनी अपनी मिट्टी दी थी उस मिट्टी में से यह दिवार बनाई गई है यही तो होती है यूनिटी आईए मेरे साथ यूनिटी बहुत दूर है तो आपको चलने की तकलिफ है तो यह से जाए आप आपको मालूम है यह प्राथिमा 182 मीटर उची है सदर जी का एक सबना था कि डैम बनाना इसी नर्मदा नदी पे वो आज पूरा हुआ है इसलिए इस प्राथिमा को डैम फेशिंग बनाया है देखिए यह प्राथिमा जिस टीले पर बनाई है उसे सादो टीला बोलते है यह टीला कभी भी टूपने वाला नहीं है यह प्राथिमा बनाने के लिए पाथ साल लगे है पूरे पाथ साल अबिमेसा दाजी केट चेस पेचारायू वासा अबिमेसा अब को दूश शरीकाम यह मुझी इस तरह बनाई गई है यह सद्दाजी का छोटा सा म्यूजियम अबिमेसा जाज़ बनाईachtो अबिया समय के लूपा मिला प्रहुमर्ट मुवल्ट जान्यूच्ट हम पहुचे है सर्दाजी के चेट में यह लिफ्ट 38 सेगेंड में उपर आती है यहां से नदी का दुश्य बहुत ही अच्छा दिखता है अब ही आप सादू आइलर्ड को कट करके एक लेवल बना के उसके उपर दो पिलर खड़ा किया है आप आये वो लेफ्ट इसके अंदर बनाए गई पिलर भी वो है पेर भी वो है और लिफ्ट भी इसके अंदर बनाए गई इसके आजबस ही जो वाइट का दिखरा श्टिर का श्टप्चा जॉइंट किया और इसके पाहर की साथ ब्रॉंज की प्लेट लगाई जैसे कपड़ा पेंट है वैसे पुरे-पूरा बार की साथ से ब्रॉंज से कवर किया और अलंटी कंपनी वालों ने बनाए है लार्शन ए टुप्रोर उन्होंने ये काम सारे तीन साल में खत्व किया ये भी एक वर्ड का रेकॉर्ड है और ये जो जाली है वो सदार वल्लमाय पटल को गोड पेना जैगेट इसकी डिजाएगी और इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ बाल की तरफ में जो पात दिख़़ा है वो शॉल ओड़ा इसका पात दिख़़ा है और बीज में जो पट्टी है बटन पट्टी है वहां से आपको गोड का उपर से से कंड नंबर का गोड आगा का बटन दिख़़ेगा तो उपर स ये हैस्का चुके पीट का माई इन सब राजाओं को एक तुरेट कोच के भारत बनाएं गया आजाओं के भारत बनाएं आनाएं अबड़त आधा आधा इन सब्सक्राइब अपने सबस्क्राइब आधा इसारे श्च्छू याप लगाए है और सद्दार जी की परतीमा जाबे है सबसे उची मैं चाहिए हूँ सद्दार जी के चल्म पे अब उस्पोच है आपको मालूम है अभी मैं किज़र हूँ दार वजब पाई पटेल के चल्नों में इनका पेर का अंगुटा मेरे जितना है ये देखिये कितनी भव्य मुठ्टी है मैं संदार वलब पाई पटेल जी के चप्पर के नीचे आ गई ये जगा को कैंपस बोला जाते हैं यहां से रेजर शो बहुत अच्छा दिखते हैं हर शाम को यहां पे संदार जी का लेजर शो दें वो लेजर शो आप बिल्कुल मिस मत कीजिए सेच्चू के पदिशन में बैग अलावड नहीं है आपको बैग इधर खोड़ना पड़ेगा है लोकर रूम मिला बैग मिल गया अभी ये मेरा वीडियो समाप दोता है पीज लाइक, शेर और सब्सक्राब तो मैं चैनल थैंक्स पर वाचिन आप वीडियो पाई वंदी मातरम वंदी मातरम वंदी मातरम सुद्रा, सुप्रा, महरजी दला सथ्यामन मातरम वंदी मातरम वंदी मातरम वंदी मातरम